इंडिया के पॉपुलर क्रिप्टो एक्सचेंज coindcx के थ्रू क्रिप्टो में investment करना चाहते हो तो पहले आपको फंड डिपॉजिट करना होगा। और फंड डिपॉजिट कैसे करना है और क्या-क्या सावधानी रखनी है, ये पूरा प्रोसेस इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो वीडियो को स्किप मत करना, अदरवाइज बहुत से इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस कर जाओगे। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि मैंने ऑलरेडी coindcx का मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर रखा है। अगर आपके पास ये एप्लीकेशन नहीं है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप ये एप्लीकेशन डाउनलोड करके केवाईसी करने पर आपको रिवॉर्ड भी मिलेगा। यहाँ पर आपको होम पेज पर ही फंड्स का ऑप्शन दिखाई देगा। इनकेस ये ऑप्शन यहाँ नहीं दिख रहा तो आपको प्रोफाइल में आ जाना है, वहाँ पर आपको ये ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लिक कर लेना है। Then इस पेज पर आपको ऊपर में ही आपका अवेलेबल बैलेंस दिख जाएगा एंड नीचे में डिपॉजिट आईएनआर का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपको अमाउंट एंटर करने बोला जाएगा, तो जितना फंड आपको डिपॉजिट करना है उसे यहाँ एंटर कर देना है। मैं यहाँ आपको हंड्रेड रुपीज़ डिपॉजिट करके दिखाने वाला हूँ, तो इसे ऐसे ही रहने दूंगा एंड नीचे में सेलेक्ट पेमेंट मेथड पर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करते ही आप इस पेज पर आ जाएंगे, जहां पर आपको ऊपर में ही आपका बैंक अकाउंट डिटेल शो होगा जो आपने coindcx के साथ लिंक किया होगा। याद रहे कि आपको इसी बैंक अकाउंट से फंड ट्रांसफर करना है, किसी और बैंक अकाउंट से नहीं, अदरवाइज आपका फंड फंस जाएगा। जस्ट नीचे में आपको फंड ट्रांसफर मोड शो होगा, जो फिलहाल ओनली आईएमपीएस अवेलेबल है, जिसके थ्रू आप हंड्रेड रुपीज से पाँच लाख तक का ट्रांसफर कर सकते हैं, जिसका प्रोसेसिंग टाइम पाँच मिनट से तीस मिनट का है। इसे चेक करके नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही न्यू पेज पर नीचे में आपको जिस अकाउंट में फंड डिपॉजिट करना है उसकी डिटेल मिल जाएगी। उसके थोड़ा नीचे आने पर कुछ नोट्स मिलेंगे रिगार्डिंग फंड ट्रांसफर, जिसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि नॉन रजिस्टर्ड बैंक से फंड ट्रांसफर करने पर रिफंड उसी बैंक अकाउंट में दस दिन में आएंगे। Then next UPI app, NEFT, RTGS नहीं करना है। Then next NRE and NRO account से फंड ट्रांसफर नहीं करना है। And last fund transfer IMPS के थ्रू रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट के एप्लीकेशन या फिर वेबसाइट से ही करना है। अब जब हमारे पास उस बैंक अकाउंट की डिटेल आ गई है जिसमें हमें फंड ट्रांसफर करना है, तो आपको सिंपली अपने बैंक के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं एसबीआई का योनो एप्लीकेशन यूज करूंगा डिपॉजिट करने के लिए, तो मैं उसे ओपन कर लेता हूं। एसबीआई योनो ऐप हमारा ओपन हो गया है एंड फंड ट्रांसफर करने के लिए योनो पे पर क्लिक कर लेंगे। Then आपको आईएमपीएस के लिए क्विक ट्रांसफर पर क्लिक कर लेना है एंड then किस बैंक में आपको फंड ट्रांसफर करना है उसे चूज कर लेना है, जिसकी डिटेल हम यहां से देख लेंगे, जो कि इक्विटास बैंक है। तो हम योनो ऐप पर अदर बैंक चूज कर लेंगे एंड then यहां पर बेनिफिशियरी डिटेल डाल देंगे जो हमारे coindcx app पर शो हो रही है।
आप चाहें तो ये डिटेल को यहाँ से ही कॉपी करके अदर ऐप में पेस्ट भी कर सकते हैं, बट उसके लिए आपका बैंकिंग ऐप अलाउ करना चाहिए। मैं इसे फिलहाल मैनुअली ही डालने वाला हूं because SBI YONO app copy paste allow नहीं करता। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि मैंने पूरी डिटेल फिल कर दी है। नीचे मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करते ही मेरे मोबाइल नंबर पर बैंक के एंड से ओटीपी भेजी जाएगी, जिसे यहाँ डाल देना है। ओटीपी डालते ही आपका ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट स्टेप में आपको coindcx app पर आ जाना है एंड नीचे में आई हैव पेड नाउ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही coindcx आपके पेमेंट को वेरीफाई करेगा और नीचे में ओके पर क्लिक करते ही कुछ ही टाइम में आपका पेमेंट आपके वॉलेट में शो होने लगेगा। इनकेस गिवन टाइमलाइन में आपको फंड शो नहीं होता तो आप हेल्प पर क्लिक करके इशू रेज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि हमारा हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर वॉलेट में शो हो रहा है और अब मैं चाहूँ तो इस फंड का यूज cryptocurrency को बाय एंड सेल करने के लिए कर सकता हूँ। coindcx पर डिपॉजिट का ये प्रोसेस मुझे तो खासा पसंद नहीं आया, बिकॉज हो सकता है कि अकाउंट डिटेल मैनुअल इंटर करते टाइम आपसे गलती हो जाए और आपका फंड किसी और के बैंक अकाउंट में चले जाए। इससे अच्छा तो ये होता कि प्लेटफॉर्म पर आपको यूपीआई गेटवे प्रोवाइड कर दिया जाता है, जिस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली पे कर सकते। आपको ये डिपॉजिट का प्रोसेस कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर देना, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लेना। जय हिंद, जय भारत।